अगर आप भूल जाते हैं हर चीजें तो याददाश बढ़ाने के लिए अपनाएं ये घरों उपाएं आपके लिए आज में कुछ ऐसे घरेलू उपाए लेके आई हूं जिनसे आप अपनी याददाश बढ़ा सकते हैं उम्र बढ़ने पर तो याददाश कमजोर होती ही है लेकिन कुछ बच्चों और व्यसकों को भी बातें और चीजें याद रखने में दिक्कत होती है पोशन की कमी या किसी चोट या बिमारी की वज़े से वेक्ति की याददाश कमजोर हो सकती है हाला कि आपको घबराने की जरुवत नहीं है क्योंकि याददाश बढ़ाने के घरेलू उपाय इसमें आपकी मदद कर सकते हैं अगर आपकी या आपके किसी करीबी की याददाश कंजोर है तो अपने आहार में याददाश बढ़ाने वाले खाद्द पदार्तों और याददाश बढ़ाने के उपायों की मदद से इस समस्या से छुटकार आपा सकते हैं पहला है फिश ओल सप्लिमेंट्स मचली का तेल ओमेगा-3 फैटी एसिड एसिड और डोकोसे हैंसिक एसिड ये यूख्थ होता है ये फैट तनाव और एंग्जाइटी को कम करने में मदद करता है कई अध्यनों में सामने आया है कि फिश ओल सप्लिमेंट्स में खास तो अपर बुजुर्ग व्यक्तियों की यादश को सुधार आजा सकता है सेब में क्यूरिसेटिक नामक एंटी ओक्सिडेंट होता है जो की मस्तिश की कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है अगर इन कोशिकाओं को नुकसान पहुंचते तो बुद्धिक शंता में भारी गिरा परता सकती है सेब पार्किंग्स और अल्जाइमर जैसी विमारियों के खत्रे को कम करने की शक्ति रखता है या आगे भी आपको बहुत मदद करेगा खाली पेट पीए सेब की चाय देरों फायदे याददाश्टेज करने का घरेल उपाय है ब्रामन याददाश्ट बढ़ाने और बौधिक शंता में सुधार लाने के लिए ब्रामी सबसे बहतरीन जड़ी बुटी में से एक है इसमें बोकोसाइड और सिक्टा लेरिक ऐसे जैसे कई बैक्टेरियेटिव तत्व मौजूद हैं जो ना सिर्फ यादश्ट में सुधार लाते हैं बलकि मस्तिश के कारियों को भी ठीक करते हैं यादाश्ट तेज करने का उपाय है जिन सेंग ये न सिर्फ एक एंटी एजट जड़ी बुटी है बलकि इसमें जिन सोर साइट नामक एक्टिव तत्व होता है जो कि नैटो पिक प्रभाव और बौधिक शंता बढ़ाने देने के लिए जाना जाता है जिन सेंग खास्तों पर मस्तिश की कोशिकाओं के बीच संकेत भेजने में मदद करता है जिससे आप चीजों को असानी से याद रख सकते हैं यादा स्टेज करने का घरेल उपाय है शंक पुष्पी यह जड़ी बूटी भी नेट्रोपिक प्रभावित होती है इसका इस्तमाल तनाव अनिद्रा और एंग्जाइटी के इलाज में किया जाता है पश्वों पर किये अधियन में पाया गया है कि शंक पुष्पी मश्टिश की कोशिकाओं के बीच संबंद को बढ़ाती है जिसमें मश्टिश के कारियों में सुधार लाया जा सकता है इसके अलावा इसमें कई एंटी ऑक्सिडेंट योगिक होते हैं जो मश्टिश को स्वास्ति संबंदी सक्ति और उम्र की वज़य से याददाश कमजोर होने की समस्या उसे बचाते हैं आज हमने आपको याददाश बढ़ाने के कुछ ऐसे उपाये बताएं हैं जो आपको उम्र भर मदद करेंगे तो चाहे आपका एक्जाम हो या आपके से पर कोई चोट लग गई हो या फिर किसी वज़े से आप भूल रहे हो तो आप इन उपायों से अपनी याददाश को दुरस्त कर सकते हैं जो आपकी उम्र भर सहयता करेंगे ऐसे ही हल्थी टिप्स के लिए बने रहे हैं इंडिया न्यूज हल्थ के साथ